यदि आपको थायराइड की समस्या है तो भूलकर भी इन चार चीजों का ना करें सेवन, वरना परिणाम बहुत अधिक भयानक होगा। थायराइड शरीर का एक प्रमुख एंडोक्राइन ग्लैंड है जो तितली के आकार का होता है एवं गले में स्थित है। इसमें से थायराइड हार्मोन का स्राव होता है जो हमारे मेटाबॉलिज्म की दर को संतुलित करता है। थायराइड ग्लैंड्स शरीर में आयोडीन लेकर इन्हें बनाते हैं। यह हार्मोन मेटाबॉलिज्म को बनाए रखने के लिए बहुत अधिक जरूरी है। थायराइड हार्मोन का स्राव जब असंतुलित हो जाता है तो शरीर की समस्त भीतरी कार्य प्रणालियां अव्यवस्थित हो जाती हैं। दोस्तों, थायराइड दो प्रकार का होता है, पहला हाइपोथायराइड और दूसरा हाइपरथायराइड। हाइपोथायराइड इसमें थायराइड ग्लैंड सक्रिय नहीं होता, जिससे शरीर में आवश्यकता अनुसार टी थ्री व टी फोर हार्मोन नहीं पहुंचता है। इस स्थिति में वजन में अचानक वृद्धि हो जाती है, सुस्ती बहुत महसूस होती है, रोजाना की गतिविधियों में रुचि कम हो जाती है, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर हो जाती है, पैरों में सूजन व ऐंठन होने की शिकायत होती है, चलने में बहुत दिक्कत होती है, ठंड बहुत महसूस होती है, कब्ज होने लगती है, चेहरे व आंखें सूज जाती हैं, मासिक चक्र अनियमित हो जाता है, त्वचा सूखी व बाल बेजान होकर झड़ने लगते हैं, हमेशा डिप्रेशन में रहने लगते हैं, रोगी तनाव व अवसाद से घिर जाता है, बात बात में भावुक हो जाता है, आवाज रूखी व भारी हो जाती है। यह रोग 30 वर्ष से लेकर 60 वर्ष तक की महिलाओं में अधिक होता है। हाइपरथायराइड, इसमें थायराइड ग्लैंड बहुत ज्यादा सक्रिय हो जाती है और टी थ्री और टी फोर हार्मोन अधिक मात्रा में निकलकर रक्त में घुलनशील हो जाता है। इस स्थिति में वजन अचानक कम हो जाता है, भूख बढ़ जाती है, रोगी गर्मी सहन नहीं कर पाते, अत्यधिक पसीना आता है, मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं, हाथ कांपते हैं, आंखें उनिंदी रहती हैं, निराशा हावी हो जाती है, धड़कन बढ़ जाती है, नींद नहीं आती, मासिक स्राव ज्यादा एवं अनियमित होता है, गर्भपात के मामले भी सामने आते हैं। हाइपरथायराइड 20 साल की महिलाओं को अधिक होता है। अब जानते हैं कि इसके नुकसान क्या हैं। दोस्तों, महिलाएं थायराइड की सबसे अधिक शिकार होती हैं। स्थिति यह है, हर 10 थायराइड मरीजों में 8 महिलाएं होती हैं। उनका वेट बढ़ने की एक बड़ी वजह थायराइड है। इसमें तनाव, अवसाद, नींद ठीक से नहीं आना, कोलेस्ट्रॉल, बांझपन, पीरियड का टाइम पर नहीं आना और दिल की धड़कन का बढ़ जाना जैसी परेशानियां आने लगती हैं। तो अब जानते हैं दोस्तों कि यदि आपको थायराइड है तो ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनको आपको भूलकर भी सेवन नहीं करना चाहिए। पहला, आयोडीन वाला नमक, क्योंकि थायराइड ग्लैंड हमारे शरीर से आयोडीन लेकर थायराइड हार्मोन्स पैदा करते हैं, इसलिए हाइपोथायराइड है तो आयोडीन की अधिकता वाले खाद्य पदार्थों से जीवन भर के लिए दूरी बनाए रखें। सी फूड और आयोडीन वाले नमक को अवॉइड करें। दूसरा, कैफीन। कैफीन वैसे तो सीधे थायराइड नहीं बनाता, लेकिन यह उन परेशानियों को बढ़ा देता है जो थायराइड की वजह से पैदा होती हैं, जैसे बेचैनी और नींद में खलल। रेड मीट, रेड मीट में कोलेस्ट्रॉल और सैचुरेटेड फैट होता है, इससे वेट तेजी से बढ़ता है। थायराइड वालों का वेट तो वैसे ही बहुत तेजी से बढ़ता है, इसलिए इसे अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा रेड मीट खाने से थायराइड वालों को बदन में जलन की शिकायत भी हो सकती है। अल्कोहल, अल्कोहल यानी शराब, बियर वगैरह शरीर में एनर्जी के लेवल को बढ़ा देती है। इससे थायराइड की समस्या वाले लोगों की नींद में दिक्कत की शिकायत और अधिक बढ़ जाती है। इसके अलावा इससे हड्डियों की कमजोरी का खतरा भी बढ़ जाता है। वनस्पति घी, वनस्पति घी को हाइड्रोजन में से गुजार कर बनाया जाता है। यह अच्छे कोलेस्ट्रॉल को खत्म करते हैं और बुरे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा देते हैं। बड़े थायराइड से जो परेशानियां पैदा होती हैं ये उनको और भी अधिक बढ़ा देता है। ध्यान रहे, इस घी का इस्तेमाल खाने पीने की दुकानों में जमकर होता है, इसलिए आपको बाहर का बना खाना भी नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों, यदि आपको थायराइड है तो इन बातों का विशेष ध्यान रखें यदि आप बिल्कुल स्वस्थ रहना चाहते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।